दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे। आइए कुछ नई बातें सीखते हैं आज के टॉपिक के साथ।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं संक्षेपण पार्ट थ्री। संक्षेपण एक महत्वपूर्ण बिंदु है और इसकी परिभाषा, अर्थ, प्रकार और कुछ विशेष नियमों से संबंधित वीडियो हम पूर्व में बना चुके हैं। आप अकादमिक या फिर प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयारी कर रहे हैं तो संक्षेपण बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, उसे समझने और पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसकी सारी वीडियो आप देख लीजिए। वीडियो प्रारंभ करें उससे पहले आप सबसे निवेदन है, यदि आपने hindi ki bindi चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार उस पर विजिट कर रहे हैं, तो आपसे आग्रह है कि उसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन को भी आप दबा दीजिए ताकि सभी वीडियो की सूचना आप तक पहुंच जाए। तो आइए प्रारंभ करते हैं आज की वीडियो संक्षेपण पार्ट थ्री। संक्षेपण के शैलीगत नियम। संक्षेपण में विशेषणों और क्रिया विशेषणों के लिए स्थान नहीं है, इन्हें निकाल देना चाहिए। यानी कि बहुत सारे अवतरण गद्यांश ऐसे होते हैं जिनके अंदर विशेषण और क्रिया विशेषणों को रखा जाता है। जब आप उसका संक्षेपण करें तो इनको हटा दें। क्यों? क्योंकि आपको मूलतः मूल बात कहनी है, उसको अलंकृत करके, उसको विशिष्ट बना करके नहीं कहनी है। संक्षेपण की शैली अलंकृत नहीं होनी चाहिए, सहज सामान्य शैली होनी चाहिए। उसे हर हालात में आडंबरहीन होना चाहिए, यानी कि बनावटीकरण नहीं होना चाहिए, उसमें सहजता होनी चाहिए। संक्षेपण में मूल के उन्हीं शब्दों को रखना चाहिए जो अर्थ व्यंजना में सहायक हों, यानी कि जो सहज रूप से अर्थ को स्पष्ट करते हों उन्हें रखना चाहिए, न कि भाषा के चमत्कार पूर्ण अर्थ को जो सूचित करते हों या उसकी जो विशिष्टता बताते हों उसे नहीं रखना चाहिए। जहाँ तक संभव हो मूल के शब्दों के बदले दूसरे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, लेकिन ये ध्यान रखना चाहिए कि मूल के भावों और विचारों में अर्थ का उलटफेर न होने पाए। अर्थात हम जब इस तरह की स्थितियों को देखें कि मूल के शब्दों के बदले दूसरे शब्दों का प्रयोग करें तो उसमें भाव और विचार नहीं बदलने चाहिए, शब्द भले ही बदल जाएं लेकिन भाव वही होने चाहिए।
तीसरा बिंदु इसमें संक्षेपण में मूल अवतरण के वाक्य खंडों के लिए एक एक शब्द का प्रयोग होना चाहिए, जो मूल के भावोत्कर्ष में अधिक से अधिक सहायक सिद्ध हों। अर्थात जैसे एक एक दो दो पंक्तियाँ हैं, वाक्य खंड हैं, उनके लिए एक या दो शब्दों में आप बात कहने का प्रयास करें। कई बार ये भी हो सकता है कि इस तरह से आप एक या दो शब्द का चयन करेंगे तो वो समासयुक्त या फिर संधियुक्त या इस तरह के क्लिष्ट शब्द हो जाएँगे। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि शब्द ऐसे हों जो सहज हों, सरल हों और अभिधा में ज़्यादा बात कहें। कुछ उदाहरण हम देखते हैं ताकि उसको बेहतर तरीके से समझ पाएँ। जैसे कि वाक्य खंड एक शब्द, एक से अधिक पति रखने की प्रथा, बहुपतित्व। अब इस तरह के वाक्य खंड की बात हम कर रहे थे कि आप इसके लिए सिर्फ एक शब्द में सारी बात कह सकते हो और ये बहुत कठिन शब्द नहीं है और इसमें कोई समासयुक्त या क्लिष्ट शब्दावली का प्रयोग भी नहीं हो रहा है। जिसका मन अपने काम में नहीं लगता, अनमनस्क, जहाँ नदियों का मिलन हो संगम, किसी विषय का विशेषज्ञ, विशेष ज्ञान रखने वाला विशेषज्ञ, कष्ट से होने वाला काम कष्ट साध्य, इस तरह से शब्द हैं। और एक चीज़ और समझिए, जहाँ मुहावरों और कहावतों का प्रयोग हुआ हो वहाँ उनके अर्थ को कम से कम शब्दों में लिखना चाहिए। मुहावरों के लिए मुहावरा ही ठीक प्रयोग रहना चाह होता है तो वही प्रयोग करना चाहिए। तो यहाँ संक्षेपण के लिए एक बात और प्रमुखता से सामने आती है कि संक्षेपण के लिए आपकी जो शब्दावली है, जो आपका शब्दकोश है, उसका जो ज्ञान है उसके पास अधिक से अधिक होना चाहिए ताकि आप बेहतर तरीके से उसे रख सकें। चाहे वो अनेक वाक्य खंडों के लिए एक शब्द हो, जिसको आप वन वर्ड कहते हैं, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, या मुहावरे हों, विलोम पर्यायवाची शब्द हों, इन सब का जितना अधिक आपका शब्दकोश होगा उतना बेहतर तरीके से आप संक्षेपण कर पाएंगे। अगला बिंदु है, संक्षेपण की शैली अलंकृत नहीं होनी चाहिए, इसलिए उपमा, उत्प्रेक्षा या अन्य अलंकारों का प्रयोग नहीं होना चाहिए। अप्रासंगिक बातों, उद्धरणों और विचारों की पुनरावृत्ति भी हटा देनी चाहिए। संक्षेपण की भाषा शैली स्पष्ट और सरल होनी चाहिए ताकि पढ़ते ही उसका मर्म समझ में आ जाए, मतलब इतनी आसान हो कि उसके लिए किसी दूसरी सहायक पुस्तक की आवश्यकता न हो। पांचवा बिंदु है, संक्षेपण की भाषा शैली व्याकरण के नियमों से नियंत्रित होनी चाहिए, वह टेलीग्राफिक न हो, सरल और सहज हो।
बनावटीकरण न हो। छठा है, संक्षेपण में परोक्ष कथन सर्वत्र अन्य पुरुष में होना चाहिए। जिस प्रकार किसी समाचार पत्र का संवाददाता अपने वाक्यों की रचना में परोक्ष कथन का प्रयोग करता है, उसी तरह संक्षेपण में उसका व्यवहार होना चाहिए। संवादों के संक्षेपण में इसका उपयोग सर्वथा अनिवार्य है। ऐसा करते समय एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि हिंदी में जब वाक्यों को परोक्ष ढंग से लिखना होता है, तब सर्वनाम, क्रिया या काल को बदलने की ज़रूरत नहीं होती। केवल की जोड़ देने से काम चल जाता है, लेकिन अंग्रेजी में ऐसा नहीं होता। तो हिंदी में ये सुविधा है, सिर्फ की जोड़ दीजिए तो उससे वो वाक्य संरचना ठीक बन जाएगी। जैसे एक उदाहरण से हम समझते हैं, प्रत्यक्ष वाक्य है राम ने कहा मैं जाता हूँ, तो परोक्ष वाक्य में राम ने कहा कि मैं जाता हूँ, तो की जोड़ दिया तो स्पष्ट है कि राम ने ही कहा, ये आप नहीं कह रहे हैं। अगला बिंदु है, संक्षेपण की वाक्य रचना में लंबे लंबे वाक्यों और वाक्य खंडों का व्यवहार नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसे हर हालत में सरल और स्पष्ट होना चाहिए ताकि एक ही पाठ में मूल के सारे भाव समझ में आ जाएं। अतः संक्षेपण में शब्द इकहरे, वाक्य छोटे, भाव सरल और शैली आडंबरहीन होनी चाहिए। आठवां है, संक्षेपण में शब्दों के प्रयोग में काफ़ी संयम और कृपणता से काम लेना चाहिए। कृपणता यानी कि गरीबी, बचत वाली स्थिति। शब्द आप खर्च न करें, मतलब बचा के रखें, कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक बात कहने की चेष्टा करें। कोई भी शब्द बेकार और बेजान न हो, उन्हीं शब्दों का प्रयोग करना चाहिए जिनका प्रासंगिक महत्व है। मूल के उन्हीं शब्दों का प्रयोग करना चाहिए जो भाव व्यंजना और प्रसंगों के अनुकूल सार्थक हैं, जिनके बिना काम नहीं चल सकता। शब्दों को दोहराने की कोई आवश्यकता नहीं, अप्रचलित शब्दों के स्थान पर प्रचलित और सरल शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। अगला है, संक्षेपण की भाषा शैली में साहित्यिक चमत्कार और काव्यात्मक लालित्य लाने का प्रयत्न व्यर्थ है। ये आप जब अलग से कुछ लिखें तो उसमें लाइए आप लालित्य वगैरह, भाषा का चमत्कार, काव्यात्मकता। संक्षेपण में सहजता और सरलता हो, अभिधात्मक बातें हों। इसलिए यह न तो भाषा को सजाने संवारने की आवश्यकता है और न उसके भावों को ललित कलित बनाने की। जो कुछ लिखा जाए वह साफ हो, स्पष्ट हो, कल्पना के पंख लगाकर उड़ना यहाँ नहीं हो सकता। सहज गति से चलायमान चलना होना चाहिए। संक्षेपण की कला तलवार की धार पर चलने की कला है। इतना आसान नहीं है संक्षेपण की हम सोचें बहुत आसान हो गया संक्षेपण ऐसे हो जाएगा। तो सही सतर्कता से चलना है तलवार की धार पर कि चलना भी है और पैर कटना भी नहीं चाहिए, उसमें तलवार से खून भी नहीं आना चाहिए। तो ये चलना है संक्षेपण करने वाली काम के लिए। इसके लिए कुशाग्र बुद्धि, गहरी पैठ और तीव्र मनोयोग की आवश्यकता है। यानी कि आपको शब्दों के चयन से लेकर के, वाक्य संरचना से लेकर के, उस बात को पकड़ने तक लेकर के और सहज रूप से और सही रूप से प्रकट करने तक की सारी कला आपको आनी चाहिए, तब आप बेहतर तरीके से एक संक्षेपक बन सकते हैं या संक्षेपण कर सकते हैं।
ये काम अभ्यास से ही संभव है, अर्थात लगातार हम अभ्यास करेंगे तो निश्चित रूप से बेहतर संक्षेपण हम कर पाएँगे। अतएव आवश्यक है कि संक्षेपण के लेखक की दृष्टि हर तरह वस्तुवादी हो, भावुक नहीं। चीज़ों को देखें, उनको समझें और उसके प्रति बहना नहीं चाहिए। वस्तुवादी और भावुकवादी का मतलब ये है कि एक तरह जैसे कई बार आपके मन का, आपकी रुचि का टॉपिक हो तो आप उसमें बह जाएँ और दो के बजाय चार पंक्तियाँ लिख दें, चार के बजाय दस पंक्तियाँ लिख दें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। वहाँ पर आप एक संक्षेपक हैं, एक व्यक्ति हैं, उस विचार के साथ आपका उतना ही संबंध है कि इसका संक्षेपण करना है बस। वो आपकी रुचि का हो या अरुचि का हो, अरुचि का है तो भी आपको वैसा ही संक्षेपण करना है। कई बार अरुचि का विषय होता है, टॉपिक होता है, तो उसमें हम इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, उसको हम एक तरह से टालते हैं या औपचारिकता करने के लिए उसे बस कर देते हैं। तो दोनों स्थितियों में आपको भावुक नहीं होना है, न उससे हटना है न उससे जुड़ना है, बस वो काम करना है, ये ध्यान रखिएगा। तो संक्षेपण से समानार्थी शब्दों को हटा देना ही हटा देना चाहिए, जो भी समानार्थी शब्द हैं, ताकि वो एक ही शब्द जब बात वही कह रहा है दूसरा भी, तो एक शब्द का प्रयोग कर देना चाहिए, दूसरा हटा दें। ये एक ही भाव या विचार को बार बार दोहराते हैं, इसे पुनरुक्ति दोष कहते हैं, अंग्रेजी में इसे वर्बोसिटी कहते हैं। उदाहरणार्थ आज़ादी, स्वतंत्रता, स्वाधीनता, स्वच्छंदता और मुक्ति, ये अब देखिए एक ही शब्द है और इसके एक तरह से पर्यायवाची हैं, ये एक ही अर्थ को सूचित करने वाले दूसरे शब्द हैं। तो यहाँ आज़ादी के लिए अनेक समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है। भाषण में जब वक्ता अपना प्रभाव जमाता है तो उसके लिए वो कई बार इस तरह से पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग करता है और उसमें प्रभाव जमता है। लेकिन जब हम लिखते हैं तो लेखन में ये प्रभाव हल्का हो जाता है। जब इस तरह से हम पुनरावृत्ति करते हैं किसी भी शब्द की या किसी भी वाक्य की। लेकिन लिखने में भी क्या होता है, जब आप संक्षेपण कर रहे हैं या कोई शोधात्मक लेख लिख रहे हैं तब कम हो जाता है। लेकिन आप कलात्मक कोई चीज़ें लिखते हैं, जैसे कहानी लिखें, उपन्यास लिखें, नाटक लिखें, कविता लिखें, तो उसमें इस तरह का दोहराव आपकी उस चीज़ को प्रमुखता देगा, बढ़ाएगा। तो भाषण में वक्ता प्रभाव जताने के लिए वक्ता इस प्रकार की शैली का सहारा ले लेता है, प्रयोग करता है। संक्षेपण में ऐसे शब्दों को हटाकर इतना ही लिखना चाहिए कि आज़ादी मुक्ति का दूसरा नाम है। बस एक वाक्य में चार शब्दों में बात खत्म होगी और जो कहना चाहते थे आपने कह भी दिया। संक्षेपण की कला कम से कम शब्दों में निखरती है, जितने कम शब्द होंगे उतना बेहतर वो निखार आएगी। जैसे कि हाथों में मेहंदी लगाते हैं, पुरुष भी लगाते हैं, महिलाएँ भी लगाती हैं, तो थोड़ी सी मेहंदी लगाइए लेकिन उसका रंग इतना अच्छा आएगा, बहुत अच्छा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं पूरा हाथ आप मेहंदी में डुबो लीजिए तो उससे कोई निखार आ जाएगा, नहीं। तो कम शब्दों में अधिक निखार संक्षेपण में आना चाहिए।
जैसे हाथ पर हिना लगाते हैं तो वो निखरती है। पुनरुक्ति दोष शब्दों में ही भावों अथवा विचारों में भी होता है। शब्दों के साथ साथ भाव विचार में भी कई बार हम दोहराव कर देते हैं, उसे फिर से लिख देते हैं, तो ये भी नहीं होना चाहिए। कभी कभी एक ही वाक्य में एक ही बात को विभिन्न रूपों में रख दिया जाता है। उदाहरण के लिए एक वाक्य इस प्रकार है कि रंगमंच पर कलाकार क्रमशः एक एक कराएँ। अब इस इस वाक्य में क्रमशः शब्द एक एक करके भाव को दोहरा रहा है। क्रमशः और एक एक कर दोनों एक ही बात है, तो इसको, इसकी जगह एक ही शब्द का प्रयोग करना चाहिए। तो दोनों का एक ही अर्थ है, इसलिए ऐसे शब्दों को हटा देना चाहिए। अंग्रेजी में इस दोष को टोटोलॉजी टोटोलॉजी कहते हैं। अंत में संक्षेपण में प्रयुक्त शब्दों की संख्या लिख देनी चाहिए। पत्र व्यवहार के संदर्भ में जहाँ किसी अधिकारी का नाम और पद दोनों दिए हों, वहाँ नाम हटाकर केवल पद का उल्लेख करना चाहिए। ये इस तरह से पत्र व्यवहार वाले संक्षेपण के लिए आवश्यक है। तो विद्यार्थियों, संक्षेपण को लेकर के ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएँ। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए लाभान्वित होगी। यदि फिर भी संक्षेपण को लेकर या अन्य किसी बिंदु को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण के किसी बिंदु को लेकर के, तो आप कमेंट्स के माध्यम से हमें बताइए, हम उसका निदान करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।